गुडिविन दोस्तों स्वागत है आपका शिक्षा फांडेशन में मैं हर्शित्रिपाटी आज आप लोग के साथ डिस्किस करूंगा कि आमस्वक नंबर क्या होता है और इस पी बेसिक जावा का प्रोग्राम करेंगे चलिए हम लोग जानते हैं पहले आमस्वक नंबर क्या ह होता है आमस्वक नंबर की पहले एक बड़ आप लोग डेशन देख लीजें आमस्वक नंबर इस पॉजिटिटिव इंटीजर सच दाट था सम आफ दा क्यूब्स ऑफ इस डिजिट इस इक्वल तो नंबर इटसल मान दीजे मैं एक नंबर लेता हूँ 153 ठीक है अब डेश एक डिजेट का हम लोग क्यूब करेंगे 1 इंटु 1 इंटु 1 इंटु 1 इकोल तो आया 1 फिर हम लोग 5 का क्यूब करेंगे 5 इंटु 5 इंटु 5 इंटु 5 इकोल तो आया 125 अब फिर हम लोग 3 का क्यूब करेंगे 3 इंटु 3 इंटु 3 आया 27 अब इन तीनों को definition के साबसे हम लो का 153 अब देखिए जैसे definition में कहा गया था वैसे ही आया the sum of the cubes of its digit is equal to the number itself अब देखिए मैंने ऐसे किया है और ऐसे ही आप लुका आ गया है अब चलिए यही same logic हम लोग एक जावा के प्रोग्राम में लगाते हैं और देखते हैं यूजर दरा दिया या नमबर आमस्ट्रोंग नमबर है यह नहीं चलिए आएए जावा करते हैं कि एक क्लास बनाएंगे आमस्ट्रोंग की यह यह रहा है इस टी आगो एंजी इसे आए बिप्रामे की इसे में सुखताक जावाते हैं इसे में स्कॉन मबर नवे जा साम की आख वायंगे तुश्ट्रुप्ट यह यह ितने हम प्र git आख म Drag के फिसस्ट्रीच कर देख में में फंक्चिन अब लोग बालुज इंचिलाइस करेंगे एक बालुज रेगे एक रिमेंडल के लिए वारिपल लेंगे और एक सम लेंगे जिस्टमें हम लोग वह आम सोंग बैल्यू स्फोग करांगे कि आम संग में है कि नहीं और कि हम लोग करके आड करना है तो इसलिए हम लोग 0 लिया एक temporary variable ले लेंगे यह temporary value हम लोग इसलिए लेंगे जब हम लोग program का execution program जब execute होगा तब यह number loss हो सकता है इसलिए हम लोग n जो users हम लोग value लेंगे वो temporary value में store कराएंगे एक scanner class जिसकी help सब लो user input लेंगे enter the number enter the number होगे अब जो आमनों लिया था user के लिए वो हम लोगं करेंगे अब हम लोग जो user से value ली गई है वो हम लोग एक temporary valuable t नाम के variable बे इस्टोर कराएंगे t equal to n because during execution of the program the number will be lost आप एक बार आप लोग एक बार करके देखिएगा कि t equal to n जब अगर हमने किया है अगर वो ना करे तो क्या होता है तब देखिए मुझे मेरे करन्ट बॉक्स पर comment करके बताएगा क्या हुआ आप लोग करके देखिएगा फिर इसके पीछे जो reason है वो मैं आपको विद्वत समझाओंगा आपको इस प्रोग्राम पूरा करने के बाद मैं आपको इस प्रोग्राम पूरे डिटेल में समझाओंगा आप एफ लिए इस समझाओंगो एşग एफ समझाओंगो खिल्डेण में समझाओि लिएक रिएक रिनल्म्सांग त यच तो आफ लिएक प्रोग्राम पूराम पूराम पूरा अगर एक स्टेट्मेंट है तो इसमें ब्रैक्ट लगाने की जरूरत नहीं है अगर एक स्टेट्मेंट से ज्यादा कभी लिखना पड़ जाता है तो इसमें ब्रैक्ट जरूरी होती है यह में फंक्शन एक लास का अब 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 देखते हैं कि प्रोग्राम कोई मिस्टेक तो नहीं है अब देखते हैं नहीं कोई मिस्टेक नहीं है चलिए देखते हैं अब जो है रन कर आया इंटेल नंबर हमने 153 लिया 153 लिया देखिए आमसौर नंबर 153 अब 150 के अलावा को यह नंबर लेते हैं माल लेजिए 123 लिया नौट आमसौर देखिए हम लोग का ब्लोगल लॉजिक जो है वह सटीक बैठा चलिए आए हम लोग प्रोग्राम के बाद डिस्कस करते हैं यहां पर अब वाइल लूप से देखिए वाइल एंड इस ग्रेटर दिन जिरो मतलब 153 जो लिया है यूजर ने जो दिया है वह एंड जो है जिरो से हमेशा बढ़ा होना चाहिए पॉजिटिव इंटीजर होना चाहिए ठीक है आप डेफिशन भी आप लोग ने देखा था जबने पड़ी दी अब नीचे आए एंड 153 है ठीक है अब जब आर इकोल स्टू एंड मॉट 10 मतलब एंड म जब 153 को हम लोग 10 से डिवाइड करेंगे जो right side value होती है right point के right side value वो r में store होती है और जो left hand side value होती है वो n में store होती है चलिए 15.3 आया अब उसको हम लोग r में store करा देते हैं r की value हो गए 3 अब नीचे आए एंग सम इकोल टू सम प्लस r का cube जो भी r की value है उसका cube अब सम की value पर 0 थी 0 प्लस 3 इंटो 3 इंटो 3 इंटो 3 यानि r cube r की value 0 sorry r की value 300 कराए दी तो sum की value यहाँ पर हो गई 27 27 sum में store हो गया अब नीचे आईए n की value क्या थी 153 153 को टेंजे डिवाइड करेंगे तो आएगा 15 हमने आपको पहले बताया point के left hand side value n में store होती है और right hand side value r में store होती ह होगी है अब n की value होगी 15 ओपर चलिए देखेगा while loop में condition जो लगी है वो देखेगी कि n is greater than 0 मतलब 15 जो है वो greater than 0 है it is true तो loop चलेगा अब देखे अब r जो होगी 15 15 को 10 से डिवाइड करेंगे आएगा 1.5 ठीक है right hand side value r में store होगी so r की value होगी यहाप पर 5 पहले 3 दी अब होगी 5 तो नीचे आएगा sum sum में value 27 पहले store होगी दी अब हो जाएगा 27 plus 5 into 5 into 5 यानि r का cube तो हो जाएगा 27 plus 125 हो जाएगा आपका 152 sum में 152 store हो गया अब देखिए नीचे आया n की value क्या थी याद करिए याद करिए क्या थी n की value 15 थी ना 15 divided by 10 यानि की 1.5 हमने आपको पहले बताया right side net value r में store होगी और left hand side value n में store होगी अब n की value होई 1 अब उपर जो while में condition लगे है वो चेक करेगा कि 1 is greater than 0 it is true तो लूप चल जाएगा तो यहाँ पर r की value होई 1 r equals to n more 10 कैसे होई 1 चलिए बताते हैं अब 1 को आप 10 से divide करेंगे तो आएगा point 1 तो r में क्या answer हो गया point 1 यानिकी 1 r की value 1 हो गई नीचे sum की value 152 थी पिश्ली बार तो अब होजाएगा 152 प्लस 1 इंटो 1 इंटो 1 यानिकी r का cube तो होजाएगा 152 प्लस 1 equals to 153 अब नीचे आए n की value 1 थी 1 divided by 10 यानिकी 0.1 left hand side value n में store होगी n की value होगी 0 अब जो while में जो condition लगी है n is greater than 0 अब हाच करेगा 0 is greater than 0 it is false नीचे आएगा loop break तो अब देखेगा if वाले condition देखेगा if sum is equal to equal to t और t में जो value store थी वो n जो user syndrome ने मांगी थी वो value value t में store थी so sum की value है 153 153 equal to equal to 153 जो user ने दिया है ठीक है तो यहां पर print कर देगा it is a Armstrong number कि आपनों देखे हैं आज हम लोग ने आमसर नंबर के पार में discussion किया उस पर basic java program किया इस program में आपको अगर कुछ भी न समझ में आया हो तो मुझे बताएगा और अगर यह video आपको लोग को अच्छी लगी हो तो please like comment and share and please subscribe my channel thank you for watching this video कर दो